नमस्कार, चलिए आज आपके साथ मिलके बनाते हैं खस्ता करारी चटपटी सी एकदम बढ़िया सी फूली फूली पूरियाँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे हींग ली हुई है और इसको पानी डाल के थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे हींग घुलने तक। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो बाउल gehu ka aata लिया हुआ है और वन फोर्थ बाउल यहाँ पे suji ली हुई है बारीक वाली। आप चाहें तो मोटी भी ले लें, उसको पीस लें। फिर मैंने यहाँ पे आधी कटोरी बेसन लिया हुआ है। अब मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ रेड चिली पाउडर डाला है, उसके बाद नमक डाला हुआ है, जिंजर पाउडर डाला है, फिर यहाँ पे जीरे का पाउडर डाला है, चिली फ्लेक्स डाला है, फिर यहाँ खटाई और चाट मसाला डाला है। उसके बाद हम यहाँ पे ये अजवाइन लिए मैंने और इसको दोनों हथेलियों के बीच में इसको रगड़ के डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बाहर आएगा। और यहाँ पर दो चम्मच, छोटी वाली चम्मच देसी घी डाला है। इसको सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देसी घी डालने से ये आपकी पूड़ी दूसरे तीसरे दिन भी एकदम नरम रहेगी और ये पूड़ियाँ आपकी दो तीन दिन चल जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे हींग वाला पानी ये डाला है। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक बढ़िया सा आटा लगा लेंगे और कलर आए बढ़िया सा और इसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है धनिया का, तो मैंने यहाँ थोड़ी सी धनिया पत्ती डाली है और इसका एक सॉफ्ट आटा लगा लिया। हल्का सा इसको चिकना कर लेंगे और बहुत मुलायम सॉफ्ट इसका आटा तैयार करेंगे। अगर आटा बढ़िया तैयार होगा तभी हमारी पूड़ियाँ बढ़िया बनेंगी। और ये सफ़र में ले जाने के लिए ये पूड़ियाँ बहुत ही बढ़िया रहती हैं। और पंद्रह मिनट के लिए इसको रेस्ट पे देंगे। बारिश में भी ये पूड़ी बना के खाएं, बच्चों को टिफ़िन में भी दें, बहुत स्वादिष्ट बनती हैं और एकदम चटपटी सी ये पूरी बनती है। कभी भी एकदम से आपका मन हो शाम को कुछ खाने का तो ये फूली फूली पूड़ियाँ बनाइए। suji डालने से थोड़ी सी ये कुरकुरी हो जाएंगी और बेसन से इसमें बहुत बढ़िया सा एक सोंधापन आएगा। तो इस तरह से इसके पेड़े बना लेंगे। और सफ़र में आप कहीं जा रहे हो तो ये पूड़ी ज़रूर बना के ले जाएं। कहीं भी चाय के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं या फिर अचार ले जाएं साथ में, अचार के साथ खाएं। ये पेड़े बना लिए हैं, इसकी अब हम पूड़ी बेलेंगे। तो पूड़ी जो जैसे हम लोग कचौड़ी बनाते हैं तो कचौड़ी से थोड़ी सी ये पतली ही बनेगी, बहुत मोटी नहीं बनाएंगे। और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होगी पूड़ी, बहुत टेस्टी लगेगी आपको ये खाने में। ये देखिए सारे मसाले इसमें उभर के आ रहे हैं, कितना सुंदर लग रहे हैं देखने में। फिर यहाँ पे कढ़ाई में तेल चढ़ाया हुआ था, थोड़ा सा इसमें आटे की बॉल डाल के देखेंगे, ऊपर आ गई तुरंत, तो हमारा ये तेल हो चुका है। उसके बाद मैंने यहाँ पे पूड़ी डाली हुई, इसको हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए घुमाते हुए इसको बनाएंगे। देखिए ये कितनी जल्दी फूल गई। तेल का टेम्परेचर हाई पे ही रखेंगे। और ये इतनी बढ़िया सी पूड़ी बन के तैयार हो गई है। इसी तरह से हम अपनी सारी पूड़ियाँ यहाँ सेक लेंगे। ये पूरी बहुत टेस्टी बन के तैयार होती। बारिश के मौसम में आप इसको खाइए या सर्दियों में खाइए। इसी तरह से हम लोग सारी पूरी बना लेंगे। और एक बार इसको बना के देखिए, इसको namkin puri या अजवाइन की पूरी भी कहते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ राजस्थानी मिर्ची की रेसिपी दी हुई थी पिछले वीडियो में, उसी के साथ मैं इसको यहाँ सर्व कर रही हूँ। बहुत टेस्टी लगेगी उसके साथ। मेरी ये वीडियो देखने के लिए थैंक।